आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, which of the following salts is responsible for temporary and permanent hardness of water respectively? तो हमसे पूछा जा रहा है कौन से सॉल्ट्स है इन चारों ऑप्शंस में से जो water की temporary hardness और परमानेंट हार्डनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो सबसे पहले हार्ड water क्या होता है? जब water में हमारे पास कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट्स डिसॉल्व होते हैं, सॉल्ट्स डिसॉल्व होते हैं तो इसे हम कहते हैं हार्ड water. इसमें क्या होता है कि हमारा जो सोप है, सोप इसमें एफिशिएंटली काम नहीं कर पाता है क्योंकि सोप लेदर फॉर्म नहीं करता है हार्ड water में। अब हार्ड water दो तरह का होता है, एक temporary एक परमानेंट। जो temporary हार्ड water होता है वो होता है हमारा temporary हार्ड water जो होता है वो हमारा होता है बाइकार्बोनेट्स की वजह से, बाइकार्बोनेट्स की वजह से, जैसे सोडियम बाइका, ये सॉरी कैल्शियम बाइकार्बोनेट हो गया या फिर मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट हो गया। तो M G H C O three twice या फिर calcium H C O three twice. ठीक है, इन दो सॉल्ट की वजह से हमारी पानी की temporary hardness होती है। अब temporary hardness जो होती है ना वो इजीली चली भी जाती है, अगर इसे हम बॉईल कर देंगे सिंपली तो भी temporary hardness remove हो जाती है, नहीं तो अगर इसमें हम स्लेक लाइम ऐड कर देंगे तो भी temporary hardness जो है वो रिमूव हो जाएगी। लेकिन परमानेंट हार्डनेस जो होता है वो अलग होता है। परमानेंट हार्डनेस में क्या होता है, जो सॉल्ट्स बनते हैं वो क्लोराइड्स के बनते हैं। ठीक है, यानी कि मैग्नीशियम क्लोराइड या फिर कैल्शियम क्लोराइड, ऐसे सॉल्ट्स बनते हैं हमारे परमानेंट हार्डनेस में। और परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करना इजी नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि इसको बॉईल कर दो और परमानेंट हार्डनेस चली गई पानी की, नहीं, परमानेंट हार्डनेस रिमूव करना एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। ठीक है, सो ये हो गई हमारी temporary hardness और परमानेंट हार्डनेस। अब क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि कौन से सॉल्ट्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं temporary और परमानेंट हार्डनेस के लिए। सो temporary hardness के लिए क्या क्या रिस्पॉन्सिबल है, M G H C O three twice और C H C O three twice. तो ऑप्शन चेक करते हैं अब हम लोग। ऑप्शन वन में M G H C O three twice है, लेकिन दूसरा जो परमानेंट हार्डनेस के लिए जो सॉल्ट गिवन है वो नहीं है। परमानेंट हार्डनेस किसकी वजह से हो रही है हमारी, M G C L two की वजह से हो रही है या फिर C A C L two की वजह से हो रही है। तो ऑप्शन वन जो है ये हमारा गलत हो गया।
ऑप्शन टू चेक करते हैं। ऑप्शन टू में टेम्प्रेरी हार्डनेस के लिए दे रखा है कैल्शियम बाइकार्बोनेट को। हाँ, कैल्शियम बाइकार्बोनेट की वजह से हो रही है हमारी टेम्प्रेरी हार्डनेस। और परमानेंट हार्डनेस के लिए M G C L two दिया हुआ है। हाँ, M G C L two से तो परमानेंट हार्डनेस होती है, तो ये जो ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ऑप्शन थ्री देखेंगे तो M G S O four दे रखा है, तो M G S O four तो हमारे हार्डनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो ये नहीं होगा। और ऑप्शन डी कह रहा है C A C L two. C A C L two से हमारी टेम्प्रेरी हार्डनेस नहीं होती है, हमारी परमानेंट हार्डनेस होती है इससे। और सी एस ओ फोर से हमारी हार्डनेस नहीं होती, तो ये ऑप्शन भी गलत है हमारा। सो ऑप्शन टू जो कह रहा है C A H C O three twice and M G C L two, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।